मैं सर्वन सिंग पंदेर डिली अंदोलन के दो मोर्चे से बोल रहा हूं जो नैपसानी जी जो हर्याना के मुख्यमंत्री हैं जिनका ब्यान आए हुए अभी दो दिन हो गए वो 24 पसलों का बोल रहे हैं अभी मैं MSP दूंगा ये मुझे लगता हासोहीना ब्यान है एक दो उन का जो राजकिये वित्तिकोष है उसमें से कोई हमें प्राबधन नहीं नजर आया पि उन्हों कोई वित्का प्राबधन किया है पि ओफसल कैसे खरी देंगे जब उन्होंने announcement किया है तो अभी तो धान की कटाई में काफी समय बाकी है भहुसी फसले अभी तो मंडी में है ही नहीं अक्तूबर में हर्याना के चुनाव हो जाएंगे आगे की सरकार रहेगी या नहीं रहेगी ये तो हर्याना की किसान मज़दूर ने फैसला करना है जिस तरह से देखा जाए तो कोई भी इस तरह का बयान जो सत्ते हो ऐसा बयान किसी भी मुख्य मंत्री को नहीं देना चाहिए कल खेतिबाडी मंत्री जी ने राजसभा में कहा हम किसानों से बात करके मसलों का हल करेंगे अच्छी बात है किसान भी बात्ची से मसलों का हल चाहते हैं लेकिन जो हमें लग रहा है केंदर की नियत और नीती में बहुत फर्क है अंतर है वह मसलों का हल नहीं करना चाहता और लगातार हर्याना का अबॉर्डर बंद करके जो पंजाब हर्याना के बैपारी हैं ट्रांस्पोर्टर हैं आम जनतां को तंग करना चाहता है तो अच्छी बात होगी अगर सरकार बातचीत का रस्ता खोलेगी तो धन्यवाद मैं सरवन सिंख पंदेर डिली अंदोलन के दो मोर्चिय से बोल रहा हूं जो नैपसानी जी जो हर्याना के मुख्यमंत्री हैं जिनका ब्यान आए हुए अभी दो दिन हो गए वो 24 पसलों का बोल रहे हैं अभी मैं MSP दूंगा ये मुझे लगता हासो ही ना ब्यान है एक दो उनका जो राजकिये वित्ती कोश है उसमें से कोई हमें प्राब्धन नहीं नजर आया पि उन्हों कोई वित्का प्राब्धन किया है पि वो फसल कैसे खरी देंगे जब उन्होंने अनौसमेंट किया है तो अभी तो धान की कटाई में काफी समय बाकी है बहुत सी फसले अभी तो मंडी में है ही नहीं अक्तूबर में हर्याना के चुनाव हो जाएंगे आगे की सरकार रहेगी या नहीं रहेगी ये तो हर्याना के किसान मजदूर ने फैसला करना है तो मुझे लगता उनका बयान अलेक्षन को ध्यान में रख कर दिया गया है और उस बयान में कोई सचाई है ही नहीं जिस तरह से देखा जाए तो कोई भी इस तरह का बयान जो सत्ते हो ऐसा बयान किसी भी मुख्य मंत्री को नहीं देना चाहिए कल खेतिबाडी मंत्री जी ने राजसभा में कहा हम किसानों से बात करके मसलों का हल करेंगे अच्छी बात है किसान भी बात्ची से मसलों का हल चाहते हैं लेकिन जो हमें लग रहा है कि इंदर की नियत और नीती में बहुत फर्क है अंतर है वह मसलों का हल नहीं करना चाहता और लगातर हर्याना का अबॉर्डर बंद करके जो पंजाब हर्याना के बैपारी हैं ट्रांस्पोर्टर हैं आम जनतां को तंग करना चाहता है तो अच्छी बात होगी अगर सरकार बातचीत का रस्ता खोलेगी तो धन्यवाद